अब बहुत जो आपने कई वार पूछा है आज हम बनाने वाले हैं टमाटो ग्रेवी बनाने के लिए हमने एक किलो टमाटर लिया है उसमें लसुन और अधरक थोड़ा-थोड़ा काटके इसके अंदर हमने डाल दिया है और उसमें पानी डालके हम इसको उबालने के लिए हम इसको रख देंगे गयास के ओपर हाई फ्लेम पर रखेंगे ताकि यह जल्दी उबल जाए यह कम 15-20 मिंट हमारे जो उबलते हुए हो चुके हैं तो अब हम इसको चेक कर लेते हैं एक बा तो यहां पर हमने पेस्ट बना लिया है इसके लिए हम तड़का इंतजाम करेंगे इसको इसके लिए मैंने तड़के के लिए पैन रख लिया है तो इसमें पतेले में तड़का मारेंगे तो यहां पर हमने तेल डाला थोड़ा सा और उसके बाद इसमें थोड़े से सूखी मुणब करेंगे शूखी मसाले में सकते हैं उस्के आपके आकर ढालने के ओसके देगी मिर्च अड़ किया है करने के देगी मच को भी थोड़ा सा बॉनने के बाद इसमें गड़ा जो टुमारा धेशार है और यमने आपने लोगोंने देखा होगा काजू अगर अगर का पेस्ट भी डाला जाता एhtो इसमें maァ। ही इसलिये तो इसमें फ़ोड़ा सा पानीडल देता हुए अब इसको म जो बढ़ने के लिए रख देंगे अब इसको 2-3 नुबाल आने तक को थोड़ा सा नमक ढूंग रीघिया विड्र सकते और इसमें थोड़ा सा बात में रहे आव शुगर ढाला है ड्रेवी थोड़ी सी मीठी होती है रश्रॉंट वाली तो इसको मच्छे से 15 मिनाड़ तक पकाएंगे तो 15-20 मिनट इसको पकाने के बाद हमारी जो ग्रेवी है वो रेडी हो जाएगी तो इसी ग्रेवी का यूज करके मैं नेक्स्ट वीडियो में एक पनीर बटर मसाना बनाने वाला मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहां से जाके देख सकते हो या फिर उपर आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हो उसका वीडियो तो जो हमारी ग्रेवी है वो अल्मोस्स रेडी हो चुकी है तो अब इस ग्यास के फ्लेम को बंद कर देते है अब इस वीडियो को कैसे लगी कमेंट में जरूर बताइए और अब दाक अब ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन कौन कर लिजे ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिवेशन मिलते रहे और आप वीडियो को लाइक करना मत बूले थैंक्यू सो मद ग